हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rima, welcome to my channel. आज मैं एक बहुत ही सुंदर सा coat collar neck kurti की cutting और इसकी सिलाई बताने वाली हूँ। इसके लिए मैंने दो कलर का फैब्रिक लिया है। ये मैंने ब्लाउज पीस लिया है अलग से साड़ी का, इसमें कलर में और बाजू पे लगाने के लिए, और ये मेन फैब्रिक है, इसको मैंने डेढ़ मीटर लिया है, यानी कि कम कपड़े में ही मैं बहुत ही सुंदर सा आपको collarneck kurti की cutting और इसकी सिलाई बताऊंगी। तो इसका जो measurement है यहाँ पे देख सकते हो मैंने लिख दिया है। Shoulder है चौदह इंच, Chest तैंतीस इंच है, कमर है तीस इंच, frock की टोटल लंबाई है अड़तीस इंच और ऊपर वाले टॉप की लंबाई मैं पंद्रह इंच रखूँगी और बाजू की लंबाई है फोर इंच और बाजू की जो गोलाई होता है वो है साढ़े पाँच इंच। तो इसी measurement पे हम इसकी cutting करेंगे, पर आप इस video को अंत तक देखिए क्योंकि मैं इसमें पूरी डिटेल के साथ बताने वाली हूँ, ताकि आपको अगर किसी भी साइज का cutting करना है तो आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए जो टॉप का बैक पार्ट है उसकी cutting करेंगे। तो यहाँ पे मैंने कपड़े को टू फोल्ड कर दिया है और इसकी जो चौड़ाई है Chest का एक चौथाई और प्लस हम टू इंच एक्स्ट्रा लेंगे यहाँ पे। अब उसके बाद देखिए यहाँ ऊपर से पहले आप अच्छे से सीधा कर दीजिए। तो ये देख सकते हैं मैंने इसे सीधा कर लिया है और सीधा करने के बाद हम यहाँ पे लंबाई का निशान लगाएंगे। तो आपकी जितनी लंबाई हो उससे दो इंच एक्स्ट्रा लेना है, यानी एक इंच तो ऊपर नीचे सिलाई में चला जाएगा और एक इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि बैक पार्ट को हम एक इंच उठा हुआ cutting करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक इंच ले लिया है, देख सकते हैं। और उसके बाद पंद्रह और प्लस वन इंच यहाँ पे मैंने सोलह इंच लिया है। तो अब इसे सीधा कर लूँगी। देखिए दोनों निशान को अच्छे से सीधा कर लेंगे। तो इस प्रकार मैंने सीधा कर लिया है। अब हम shoulder का निशान लगाएंगे। तो आपका जितना shoulder हो उसका हाफ प्लस आधा इंच सिलाई के लिए लेंगे। तो जैसे ये चौदह इंच shoulder है तो चौदह इंच का हाफ सा, सात इंच और आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है, साढ़े सात इंच। और साढ़े सात इंच पे यहाँ भी निशान लगा देंगे सीधा करने के लिए। देखिए ये साढ़े सात इंच हो गया। अब आर्म होल भी आपको इस प्रकार साढ़े सात इंच ले लेना है। तो ये देख सकते हैं मैंने साढ़े सात इंच पे निशान लगा दिया। अब सबको इस प्रकार मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम Chest का निशान लगाएंगे। उसके पहले मैंने यहाँ पे आर्म होल का शेप नहीं दिया है। तो देखिए पहले मैं यहाँ पे आर्म होल का शेप दे देती हूँ। ये इस प्रकार गोलाई दे देंगे आर्म होल पे। अब उसके बाद यहाँ पे Chest का निशान लगाएंगे। तो जितना आपकी Chest हो उसका एक चौथाई, जैसे तैंतीस का एक चौथाई होगा सवा आठ इंच और आधा इंच लूजिंग और डेढ़ इंच मैंने यहाँ पे सिलाई मार्जिन लिया है। उसी प्रकार यहाँ कमर का एक चौथाई और आधा इंच लूजिंग और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन ले लेंगे और इस प्रकार दोनों को मिला देंगे। देखिए अब उसके बाद यहाँ पे एक इंच ऊपर निशान लगाना है नीचे से गोलाई देने के लिए और इस प्रकार कमर का हाफ कर लेंगे और जहाँ पे आता है वहीं से आपको इस प्रकार गोलाई दे देंगे। तो इस प्रकार cutting कर देने से क्या होगा, कमर के पास नीचे की तरफ कोना टाइप्स नहीं निकलेगा। अब देखिए यहाँ पे गले का निशान लगाएंगे तो नॉर्मली आप जितना नेक लेते हैं उतना पे ही आपको यहाँ पे निशान लगा देना है। तो मैं पौने तीन इंच लेती हूँ, तो मैंने पौने तीन इंच लिया है। आप तीन इंच भी ले सकते हैं, सवा तीन इंच भी हो सकता है आपका। अब उसके बाद एक अंदर के साइड में एक और निशान लगाएंगे एक इंच पे, देख सकते हैं मैंने लगाया है।
अब आधा इंच अंदर के साइड में गहराव देंगे और इस प्रकार गोलाई देते हुए कटिंग कर लेंगे। तो फिलहाल मैं देखिए यहीं तक कटिंग कर रही हूँ, बाद में यहाँ तक कटिंग कर देंगे। तो इस प्रकार यहीं तक कटिंग कर रही हूँ, ये देखिए इस प्रकार, ताकि अच्छे से समझ में आए और बाद में हम यहाँ तक कटिंग कर लेंगे। अब देखिए ये एक इंच जो मैंने shoulder डाउन करने के लिए निशान लगाया है, इस प्रकार कटिंग कर लेंगे और बाकी हम पूरा सेम कटिंग करेंगे। तो इस प्रकार ये बैक पार्ट की कटिंग हो गया है। अब देखिए हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे आप अच्छे से देखिएगा कैसे मैं कटिंग कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ से ये नहीं निकल पाएगा क्योंकि ये थोड़ा अंगरखा स्टाइल में है। तो यहाँ से इस प्रकार डबल करेंगे पूरे कपड़े को। तो यहाँ पे मैंने डबल कर दिया है और इसको आप किसी भी साइड से निकाल सकते हैं, ओपन साइड से भी और फोल्डेड साइड से भी, देख सकते हैं। तो मैं यहाँ फोल्डेड साइड की तरफ पहले फाइव इंच एक्स्ट्रा लेंगे, यानी कि चार इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो मैंने एक इंच ज़्यादा करके यहाँ पे निशान लगाया है, ये मैंने फाइव इंच लिया है देखिए। और यहीं से इसे सीधा कर लूँगी और सीधा करने के बाद यहाँ ऊपर से भी आपको पाँच इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। चार इंच में भी हो जाएगा, पर मैंने यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा लिया है ताकि अच्छे से समझ में आए। अब देखिए ये जो पाँच इंच पे हमने निशान लगाया है उसके ऊपर ये जो shoulder है, shoulder वाला लाइन देखिए उसे मैच करते हुए मैंने रखा है नीचे की तरफ, बिल्कुल इस प्रकार रखेंगे देखिए। और नीचे से बिल्कुल ये बराबर ही कटिंग करेंगे और इस प्रकार ये साइड से भी बिल्कुल बराबर ही रहेगा ऐसे देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे पूरा बराबर ले लिया है और इस निशान को आगे की तरफ कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे नीचे की तरफ करके जो नेक की विड्थ है वो तो उतना ही रहेगा। तो ये मैंने पौने तीन इंच पे निशान लगा दिया है, देख सकते हैं। अब देखिए जो ये निशान है उससे एक इंच अंदर की तरफ एक और निशान लगाएंगे, यानी कि जैसे मैंने बैक साइड में लगाया था एक इंच अंदर की तरफ, उसी प्रकार यहाँ भी मैंने लगा दिया है। अब देखिए ये आर्म होल को ये लगभग पौने इंच तक हम गहराव दे देंगे। तो अगर वैसे ना हो पाए तो पहले आप इसे सीधा कर लीजिए और सीधा करने के बाद इस प्रकार एक इंच अंदर की तरफ निशान लगाइए और यहीं से इस प्रकार तिरछा शेप में ऐसे लाइन बना दीजिए और उसके बाद यहाँ से वन इंच लीजिएगा और इस प्रकार आप शेप दे दीजिएगा। तो ये थोड़ा सा गहरा हो जाएगा पौने इंच अंदर की तरफ। अब हम यहाँ पे नेक की लंबाई का निशान लगाएंगे। तो नॉर्मल सूट में आप जितना लेते हैं उससे लगभग एक इंच ज़्यादा आपको यहाँ पे लगाना है। तो जैसे मैं साढ़े छः इंच लेती हूँ तो यहाँ पे एक इंच या फिर डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले सकते हैं। मैं एक इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ तो यहाँ पे मैं साढ़े सात इंच पे निशान लगाऊंगी और इस निशान को ये देखिए अंदर वाला जो निशान है वहाँ से ऐसे मिलाएंगे और मिलाने के बाद इस निशान को आपको नीचे की तरफ सीधा कर देना है। उसके लिए पहले जैसे यहाँ पे चार इंच एक्स्ट्रा लेना है तो पहले चार इंच पे निशान लगा देंगे, देख सकते हैं, और इसे सीधा कर लूँगी।
देखिए अब ये जो चार इंच मैंने निशान लगाया है वहाँ से ढाई या दो इंच ऊपर निशान लगाएंगे ऐसे, और यहीं तक इसे सीधा कर लेंगे। यानी कि इस निशान को जो ऊपर वाला ये निशान है इसे हमें पूरा सीधा इस प्रकार नीचे की तरफ कर देना है, लाइन सीधी लाइन बना देना है। देख सकते हैं मैंने बना लिया है। तो यहाँ तक तो ये जैसे अंगरखा टॉप होता है उस शेप में हमने मार्किंग कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे कॉलर के लिए हम मार्क करेंगे तो इसमें डायरेक्ट इसी कपड़े से मैं कॉलर की cutting कर रही हूँ, अलग से नहीं लगाएंगे। तो उसके लिए यहाँ पे जितनी चौड़ा आपको कॉलर बनाना है उससे डबल आपको यहाँ पे निशान लगाना है। जैसे अगर आप दो इंच चौड़ा कॉलर बनाना चाहते हैं तो ये चार इंच पे निशान लगाइएगा, और अगर पौने दो इंच चौड़ा बनाना चाहते हैं तो ये साढ़े तीन इंच पे निशान लगाना है। तो इस प्रकार ये मैंने साढ़े तीन इंच पे यहाँ पे निशान लगा दिया है। अब इस निशान को मैं सीधा कर लूँगी और उसके बाद ये बगल वाली लाइन को भी हम ऊपर तक इस प्रकार सीधा कर लेंगे। ये देख सकते हैं दोनों लाइन को मैंने बिल्कुल इस प्रकार ये सीधा कर लिया है। और सीधा करने के बाद यहाँ पे हल्का सा गोलाई देना है, यानी कि इस लाइन को ऐसे सीधा लाते हुए हल्का सा राउंड करते हुए ऊपर वाले लाइन के पास मिला देना है। देखिए बिल्कुल ऐसे मिला दीजिए, या फिर आप चाहें तो हल्का सा बाहर की तरफ निकालते हुए भी आप इसको मिला सकते हैं। तो जैसे यहाँ से देखिए इस लाइन को हल्का सा, जैसे मैं यहाँ पे आधा इंच मैंने बाहर की तरफ निकालते हुए गोलाई दिया है, आप चाहें तो एक इंच भी ले सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे नेक की जो चौड़ाई है, टोटल चौड़ाई हम नाप लेंगे, यानी कि पौने तीन इंच और एक इंच हमने अंदर के साइड में निशान लगाया है, उस निशान पे रखते हुए ऐसे नापेंगे तो ये आया लगभग पौने चार इंच। अब यहाँ पे भी हम पौने चार इंच पे निशान लगा देंगे। ये देख सकते हैं कि जितना आता है उतना ही पे निशान लगाना है, यहाँ पे आपको सिलाई मार्जिन नहीं लेना है। तो इस प्रकार ये मैंने पौने चार इंच पे निशान लगा दिया। अब इसे सीधा कर लूँगी। तो सीधा करने के लिए इस प्रकार कोई भी ट्रायंगल शेप में कुछ हो तो उसका आप मदद कर सकते हो, यानी कि इस कॉर्नर पे हमें 90 डिग्री का कोण बनना चाहिए, ऐसे आपको यहाँ पे सीधी लाइन बनाना है। ये देख सकते हैं मैंने बना दिया है, यानी कि इसकी जो चौड़ाई है इतना आना चाहिए और इसकी जो चौड़ाई है इसके बराबर आना चाहिए। ये देख सकते हैं यहाँ पे पौने चार इंच, तो यहाँ भी ये मैंने पौने चार इंच ले लिया है। अब हमें पूरा सेम मार्क पे cutting कर लेना है, यानी कि इधर तो हम सेम cutting करेंगे, सिर्फ हमें इस साइड में आधा इंच एक्स्ट्रा लेते हुए cutting करना है, यानी कि सिलाई के लिए सिर्फ यहाँ पे हम आधा इंच सिलाई के लिए रखेंगे और बाकी कहीं भी हमें सिलाई के लिए नहीं लेना है, सिर्फ इसी साइड में लेना है। ये देख सकते हो मैंने ले लिया है। अब हम सेम इसी मार्क पे cutting कर लेंगे। ये देखिए यहाँ तक cutting करने के बाद यहाँ पे मैंने ये shoulder को डाउन नहीं किया है, जैसे हमने बैक साइड में किया था उसी प्रकार यहाँ पे फ्रंट साइड में भी करना है। तो एक इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे और यहाँ पे ऐसे हम शेप दे देंगे, यानी थोड़ा सा इस shoulder को डाउन कर देंगे। ये देखिए डाउन हो गया और बाकी सेम cutting कर लेना है। ये देखिए पूरा मैंने बता दिया है, अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप वीडियो को बैक करके फिर से देख सकते हैं, या तभी भी समझ में ना आए तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ये देख सकते हैं फ्रंट पार्ट की cutting हो गया। अब हम कॉलर की cutting ये पेपर पेस्टिंग पे करेंगे ताकि थोड़ा कॉलर टाइट हो। तो उसके लिए यहाँ पे देखिए इसके बराबर हम रखेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको रखूँगी। ये देखिए कॉलर वाले फ्रंट पार्ट को ऐसे रखेंगे और सिर्फ कॉलर की cutting करेंगे यहाँ पे। तो इस प्रकार ऐसे बराबर करके रख दूँगी और पूरा हम सेम cutting कर लेंगे। देखिए यहाँ से तो ये बिल्कुल बराबर रहेगा, यानी कि इस साइड से बिल्कुल ये बराबर cutting करेंगे और यहाँ से भी बराबर रहेगा और इस साइड से भी ये बराबर रहेगा। सिर्फ यहाँ पे ये नीचे के साइड में वन इंच पे निशान लगाना है। देख सकते हैं यहाँ पे वन इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है और ये जो ढाई इंच ऊपर निशान लगाया है कॉलर के लिए वहाँ पे भी एक इंच हम इस प्रकार एक्स्ट्रा लेंगे और इस प्रकार मिला देंगे। ये देखिए, और सेम मार्क पे cutting कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कॉलर की cutting कर लिया है, देख सकते हैं। अब इस कॉलर को हम इस कपड़े पे रख के पेस्ट कर लेंगे, यानी कि प्रेस लगा के चिपका लेंगे। तो बिल्कुल इस प्रकार जो रॉन्ग साइड है उल्टे साइड को ऊपर की तरफ रखूँगी, देख सकते हैं ऐसे। और इस प्रकार जो चिपकने वाला है बकरम उसको नीचे की तरफ ऐसे रखते हुए इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे। देखिए ये मैंने प्रेस कर लिया है इसके ऊपर। अब हमें सेम बिल्कुल बराबर cutting कर लेना है, यानी कि कहीं से भी मार्जिन नहीं लेना है, सेम बराबर cutting कर लूँगी बकरम के साइड साइड। देखिए यहाँ पे ये cutting हो गया है। cutting करने के बाद इस साइड से हम फोल्ड कर लेंगे। तो बिल्कुल इस प्रकार आधा इंच फोल्ड करते हुए ये नीचे तक आपको फोल्ड कर लेना है और इसी प्रकार ये मैं दोनों को फोल्ड कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने दोनों को फोल्ड कर लिया है। अब देखिए टॉप का हम फ्रंट साइड लेंगे, ये फ्रंट साइड है इस कॉलर वाले साइड को, और बिल्कुल इस प्रकार रखेंगे, यानी कि जो सीधा साइड है वो आपको ऊपर की तरफ करके रखना है। और रखने के बाद दोनों कॉलर को इसके ऊपर ऐसे रखेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस प्रकार आपको बराबर रखना है, यानी कि रखने के बाद देखिए इस प्रकार रखने के बाद इसमें भी आपको यहाँ पे सिलाई मार्जिन दिख जाएगा, यानी कि सिलाई देखिए यहाँ पे मैंने फोल्ड कर दिया है तो इसमें भी ये बच गया है, यानी कि ऐसे रखेंगे और यहाँ सिलाई कर लेंगे। ये देख सकते हैं जो हमने आधा इंच सिलाई के लिए एक्स्ट्रा लिया था कॉलर वाले साइड में, उतना ही पकड़ते हुए यहाँ पे सिलाई कर देना है और इसी प्रकार दोनों में कर लूँगी। देखिए करने के बाद आपको इस प्रकार सीधा करना है और इस मार्जिन को, इसमें दो मार्जिन है तो दोनों को इस प्रकार खोल के दो साइड में कर दीजिएगा ताकि एक साइड में मोटा ना हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सिलाई मार्जिन को दोनों साइड में कर लिया है और इस प्रकार सीधे साइड ऊपर करके रखेंगे। और फिर दूसरा जो पार्ट है इसमें भी हम सिलाई मार्जिन इस प्रकार दोनों साइड में कर लेंगे। और उसके बाद दोनों को देखिए बिल्कुल इस प्रकार आपको रखना है एक के ऊपर एक, यानी कि जो बीच वाली सिलाई है बिल्कुल एक के ऊपर एक आनी चाहिए, यानी एक के पास ही रखना है दोनों को। और बिल्कुल इस प्रकार रखते हुए हम इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सिलाई से सिलाई मैच है। अब हम फिर से मार्जिन को दोनों साइड में कर लेंगे। देखिए ऐसे करना है और फिर आपको इस प्रकार फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पे ऐसे करेंगे तो क्या होगा, बीच में कॉलर के पास बिल्कुल भी मोटा नहीं होता है। अब देखिए पूरे को आप ऐसे कर लीजिए, फोल्ड कर लीजिए और यहाँ पे ऐसे फोल्ड करते हुए आपको पूरे में सिलाई कर लेना है। देख सकते हैं बिल्कुल आपको इस प्रकार बराबर रखते हुए इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। आप चाहें तो इसके ऊपर पहले प्रेस भी लगा सकते हैं, पर नहीं भी लगाते हैं तो हो जाता है। देखिए बिल्कुल इस प्रकार बराबर करते हुए मैं पूरे में सिलाई कर लूँगी ताकि ये अच्छे से बैठ जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने पूरे में ये सिलाई कर लिया है। और सिलाई करने के बाद इसको ऐसे रखेंगे, यानी कि सीधे साइड को मैंने ऊपर करके रखा है। और देखिए बैक साइड ज्वाइंट करेंगे तो उसके पहले देखिए मैंने कॉलर को, यानी कि बैक साइड वाला जो गला है उसकी मैंने कटिंग एक इंच एक्स्ट्रा नहीं किया है, तो ये एक इंच बढ़ाते हुए इस प्रकार कटिंग कर लूँगी गले की। और कटिंग करने के बाद यहाँ बीच में एक कट लगा देंगे सेंटर में और इस सेंटर को देखिए बिल्कुल इस प्रकार बीच में रखेंगे। देखिए ये सेंटर और इस सिलाई को बिल्कुल मैच करते हुए इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और यहीं से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और बिल्कुल यहाँ तक सिलाई करेंगे और इस साइड में भी यहाँ तक हम सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो कॉलर वाली बीच वाली सिलाई है और बैक साइड का बीच का कट बिल्कुल इस प्रकार मैच करते हुए रखेंगे और यहीं से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। देखिए और बिल्कुल इस प्रकार दोनों को बराबर करते हुए आप पूरे में सिलाई कर लीजिए। ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सिलाई कर लिया है और एक साइड में ये सिलाई हो गया, उसी प्रकार ये दूसरे साइड में भी कर लेंगे। तो फिर से आपको यहीं से सिलाई लगाना स्टार्ट करना है। और फिर से हम देखिए बिल्कुल इस प्रकार दोनों को सिर्फ आपको बराबर रखते हुए और आधा इंच पकड़ते हुए सिलाई कर देना है। ये देख सकते हैं सिलाई हो गया है। और सिलाई करने के बाद जो कॉर्नर साइड है देखिए आपको दिखेगा कॉर्नर टाइप्स, वहाँ पे ऐसे कट लगा देना है। कट लगाने के बाद ये पूरा अच्छे से सीधा हो जाता है। देखिए यहाँ पे मैंने कट लगा दिया है और कट लगाने के बाद इस कॉलर को इस प्रकार उल्टे साइड में फोल्ड कर देंगे। देखिए बिल्कुल इस प्रकार फोल्ड करेंगे और इससे इस प्रकार दबाते हुए मार्जिन को अंदर करते हुए हम सिलाई कर लेंगे। तो सिलाई हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे और बिल्कुल इस प्रकार यहाँ से सिलाई करते हुए पूरे में सिलाई कर लेंगे।
देखिए यहाँ तक आने के बाद आपको मार्जिन को अंदर के साइड में कर देना है और बिल्कुल इस प्रकार अंदर के साइड में करते हुए इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने पूरे में सिलाई कर लिया है और सिलाई करने के बाद आपको सीधे साइड में इस प्रकार फोल्ड कर देना है। देखिए दोनों पार्ट को ऐसे फोल्ड करेंगे और पहले इस पार्ट को नीचे की तरफ बिल्कुल ऐसे बराबर करके रखना है आपको साइड से। तो ऐसे बराबर करके रखेंगे और फिर दूसरे वाले पार्ट को भी इस साइड से ऐसे बराबर करके रखेंगे। देखिए यहाँ पे बराबर करने के बाद ये जो दोनों एक के ऊपर एक चढ़ गया है फ्रंट पार्ट, बिल्कुल इस प्रकार पकड़ते हुए दोनों पार्ट को ऐसे पकड़ लेंगे और यहाँ पे सिलाई कर लेंगे। देखिए सिलाई लगाने के बाद इसके मैचिंग बटन हम यहाँ पे लगाएंगे। तो बिल्कुल इस प्रकार दो बटन और यहाँ पे ये दो बटन ऐसे आपको अटैच कर लेना है। तो यहाँ पे ये मैंने मैचिंग बटन लगाया है। तो देखिए इसी बटन को इस प्रकार ये कपड़े से बना करके हमने यहाँ पे लगा दिया है। अब देखिए यहाँ पे हम sleeves जॉइंट कर लेंगे। तो ये मैंने sleeves की cutting कर लिया है और इसे नीचे की तरफ ये मैंने दो इंच चौड़ा पट्टी cutting किया है। ये देखिए इसके नीचे की तरफ बिल्कुल इस प्रकार रखते हुए यहाँ पे पहले हम ज्वाइंट कर देंगे। तो उल्टा साइड में रखते हुए पहले इस प्रकार सिलाई कर देना है और सिलाई करने के बाद इस पट्टी को सीधे साइड में हम फोल्ड कर देंगे। तो देखिए बिल्कुल इस प्रकार फोल्ड करेंगे और ऐसे पकड़ते हुए यहाँ पे एक सिलाई कर लेंगे और उसके बाद इस साइड से भी फोल्ड करके हम यहाँ पे सिलाई कर लेंगे। तो बिल्कुल इसी प्रकार ये मैंने दोनों sleeves को तैयार कर लिया है। अब देखिए बिल्कुल यहाँ पे ज्वाइंट कर देंगे। तो इस प्रकार जो गहरा वाला साइड है आगे की तरफ कीजिएगा और यहाँ पे हम sleeves को ज्वाइंट कर लेंगे। देख सकते हैं बिल्कुल इस प्रकार ज्वाइंट कर लेना है। उसके लिए आपको इस प्रकार पलट देना है इसके ऊपर और पलटने के बाद बिल्कुल इस प्रकार पकड़ते हुए पूरे sleeves के ऊपर आपको सिलाई कर लेना है। और इसी प्रकार ये मैंने दोनों sleeves देखिए यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया है। तो ये देख सकते हैं ये ऊपर वाला पार्ट तैयार हो गया है। अब नीचे से सिर्फ आपको इसमें घेर ज्वाइंट कर देना है। तो घेर आप जैसा आपको पसंद हो वैसा आप ज्वाइंट कर सकते हो, वो चाहे अम्ब्रेला कट हो या फिर फ्रील वाला घेर आप नीचे से ज्वाइंट कर सकते हो। तो बिल्कुल इसको इस प्रकार रख देना है। और यहाँ पे ये मैंने फ्रील वाला घेर तैयार किया है, ये देख सकते हो। मैंने सिर्फ ऊपर की तरफ ये तीन प्लेटें लगा करके ये तैयार किया है क्योंकि ज़्यादा कपड़ा नहीं था, इसीलिए मैंने इस प्रकार ये इसको तैयार किया है। और बिल्कुल इस प्रकार रखते हुए यहाँ पे मैं सिलाई कर लूँगी। ये देख सकते हैं एक साइड में मैंने ज्वाइंट कर लिया और उसी प्रकार ये बैक साइड में भी ज्वाइंट कर लेंगे। ऐसे यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे भी सिलाई करके इसे अटैच कर लेंगे। सिलाई करने के बाद इसके ऊपर ऐसे हम फ्रंट साइड को रख लेंगे। देख सकते हैं ये बैक साइड है और ये फ्रंट साइड है। तो ऐसे फ्रंट साइड को रखेंगे इसके ऊपर और बिल्कुल इस प्रकार पकड़ते हुए देखिए यहाँ बाजू के साइड से ऐसे पकड़ते हुए आपने जितना मार्जिन लिया है उतना पकड़ते हुए पूरे में सिलाई कर लेना है।
देखिए बिल्कुल इस प्रकार पकड़ेंगे और यहाँ से जैसे हमने डेढ़ इंच दो इंच मार्जिन लिया है उतना पकड़ते हुए इस प्रकार नीचे तक सिलाई कर लेंगे। और उसी प्रकार इस साइड में भी यहाँ से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक कर लेंगे। तो बिल्कुल यहाँ भी आपको जितना सिलाई लिया है आपने इस प्रकार पूरे में आपको सिलाई कर लेना है। और सिलाई करने के बाद देखिए इस प्रकार हम इसे सीधा कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे सीधा कर लिया है और सीधा करने के बाद ये कॉलर बिल्कुल इस प्रकार यहाँ से आएगा। ये देख सकते हैं इस प्रकार हम इसे सीधा करेंगे तो ये अंदर से ऐसे निकलेगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे हमने ये coat collar तैयार कर लिया है और बहुत ही सुंदर लग रहा है ये बनने के बाद। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो आपके लिए, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा इस वीडियो को। और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो इस प्रकार की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।